Hi guys welcome back to my channel this is me Sweety Singh and आज के वीडियो में क्या होने वाला है ये तो आपको टाइटल और थंबनेल देख के पता चल ही गया होगा कि आज के वीडियो में मैं बनाने वाली हूँ कार्टून कैरेक्टर वाले कुछ राखी जो कि बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद होता है। सो, मैं सोची चलो ये भी बनाते हैं एंड अपलोड करते हैं। तो टाइम वेस्ट नहीं करते हैं चलो जल्दी से जल्दी।
तो चलो बनाते हैं हम अपना फ़र्स्ट राखी। तो मैं उसके लिए ली हूँ यहाँ पे super duper air dry clay and इसे बना रही हूँ मैं एक सर्कल। तो सर्कल बनाने के बाद अब देंगे हम पिकाचू का फेस का शेप, बिकॉज़ मैं यहाँ पे पिकाचू बना रही हूँ तो इसका फेस का शेप कुछ इस तरीके से मैं टूल के हेल्प से दे रही थी। एंड उसके बाद गाइस जो हम इसमें लगाएँगे वो होगा इसका, गेस करो गेस करो आप जल्दी से, ईयर्स। तो सबसे पहले मैं ना इसके ईयर्स लगा रही हूँ कुछ इस तरीके से। एंड अभी ईयर्स जो है वो थोड़े खाली है, मतलब इसमें कुछ और भी ऐड करना जो कि मैं लास्ट में ऐड करूँगी। पहले मैं बना लेती हूँ इसकी आइज़। तो उसके लिए मैं इसमें होल कर दी थोड़ा सा, देन ब्लैक कलर का जो क्ले है उसे फील कर रही हूँ इसमें, देन उसके ऊपर वाइट कलर का क्ले डाल दे रही हूँ छोटू सा बिल्कुल। उसके बाद बना दे रही हूँ मैं इसका नोज़। तो अब बारी है इसके माउथ की। तो मैं ना इसे मतलब हंसता हुआ पिकाचू बना चा, बनाना चाहती थी, लाइक हाँ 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 ऐसे हंसता हुआ, बट पता नहीं ऐसा बना कि नहीं, आप बताओ। और अब ब्लश की बारी, तो ब्लश भी लगा दिया। और अब चलो इसके ईयर्स जो है ना उसे कंप्लीट कर लेते हैं। तो ऊपर में लगाना था बस मुझे ब्लैक कलर का क्ले, बिकॉज़ पिकाचू के ऊपर में ऐसे ब्लैक कलर का रहता है ना। सो ये बन गया हमारा पिकाचू। और ये मुझे ना सच्ची बताऊँ काफ़ी क्यूट लग रहा था, आप खुद ही देखो यार कितना क्यूट लग रहा है। तो चलो अब इसे राखी बनाना है हमें। तो उसके लिए मैं यहाँ पे यूज कर रही हूँ येलो और रेड कलर का small beads and embroidery thread. तो एम्ब्रॉयडरी थ्रेड में मैं कुछ इस तरीके से बीड्स को इंसर्ट कर दी हूँ एंड इसमें एक नॉट बना दे रही हूँ ताकि जो हमारा बीड्स है वो निकले नहीं। और बीच में हम लगाएंगे अपना पिकाचू। तो उसके लिए मैं यहाँ पे नीडल ले ली हूँ और नीडल में एम्ब्रॉयडरी थ्रेड को डाल दी हूँ और उसी से कुछ इस तरीके से होल बना के और इसे इसके अंदर थ्रेड को हम डाल देंगे। और अभी जो क्ले था ना वो पूरी तरीके से सूखा नहीं था, तो आप देखें थोड़ा सा वो निकल गया, पर कोई नहीं, ऊपर में अगर सूख जाता है तो आप बना सकते हो। तो ये हमारी राखी बिल्कुल रेडी है। तो चलो अब जल्दी से फटाफट दूसरा भी बना लेते हैं। तो दूसरा बनाने के लिए मैं सबसे पहले ले रही हूँ यहाँ पे वाइट कलर का क्ले एंड इसे भी सर्कल बना लेंगे। और फिर और फिर मैं क्या बोलती रहती हूँ यार, और फिर इसके फेस बनाएंगे हम। तो कुछ इस तरीके से मैं शेप दे रही हूँ और इसे देने के बाद इसके ऊपर लगाएंगे अपनी, अपनी नहीं इसकी आईज़, मैं क्या ही बोलती हूँ और मुझे खुद समझ नहीं आता, सच्ची बता रही हूँ। देन मैं ले रही हूँ यहाँ पे ब्लू कलर का क्ले एंड इसे भी सर्कल बना लेंगे और फिंगर की हेल्प से कुछ इस तरीके से कर देंगे। और इससे ना अब वो जो वाइट वाला है इसके अंदर इस तरीके से लगा देंगे और इसे फिक्स कर देना अच्छे से, लाइक डोरेमोन जैसा दिखना चाहिए, है ना, क्योंकि अभी मैं बना रही हूँ डोरेमोन। अब जो वाइट वाला आइज़ बनाए थे उसके ऊपर ब्लैक डाल दी ताकि रियल आइज़ लगे, और ये रेड रेड सा इसका नोज़ बन गया। अब चलो इससे, और फिर मैं यहाँ पे टूल का यूज़ करके ही माउथ और इसकी छोटी छोटी जो मूछें रहती हैं, मूछें मूछें ही रहती हैं ना, पता नहीं जो रहती है वो बना दे रही हूँ।
सो या ये बन गया और नीचे इसका अच्छा ये डोरेमोन इस तरीके का नेकलेस पहनता है या क्या? यार मैं सच्ची बताऊँ, मैं ज़्यादा डोरेमोन देखी नहीं हूँ तो मुझे पता नहीं है, बट हाँ दिखने में ये क्यूट लगता है इसलिए मैं बना रही थी। तो अब मैं ली हूँ यहाँ पे ब्लू कलर का बीड्स, वही सीड बीड्स है, स्मॉल बीड्स जो भी बोल रहा हूँ, और इसे इस तरीके से इंसर्ट कर दे रही हूँ मैं इसमें। देन ये ली, उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ वाइट, because इसमें ब्लू और वाइट था तो मैं इसमें ब्लू और वाइट बीड्स डाल दी। एंड बीच में अगेन डोरेमोन को डालेंगे, तो आजा डोरेमोन तू अब इसमें चला जा। सो या इसके अंदर कुछ इस तरीके से इंसर्ट कर देंगे। और ये देखो ये बिल्कुल ड्राई हो गया था तो इसमें से क्ले नहीं निकला। तो या हमारा ये राखी भी रेडी है, तो नॉट बना देते हैं हम इसमें ताकि बीड्स निकले ना, मैं कितनी बार बताऊंगी। <laughs> सो या ये रेडी है, तो चलो अब अपने हाथों में बांध के देखते हैं ये, बट <laughs> चलो अब इसे पैक करते हैं। तो गाइस पैक करने के लिए मैं ना यहाँ पे ये ट्रांसपेरेंट सीट यूज़ कर रहा हूँ, वो वाला जिससे हम बुक वगैरह कवर करते हैं ना अपना, सेम वही ट्रांसपेरेंट सीट है। तो इसे लेके और कुछ इस तरीके से कर देंगे और लास्ट में सेलो टेप लगा देंगे ताकि ये बिल्कुल फिक्स रहे। तो मैं वही कर रही हूँ अभी। एंड उसके बाद थ्रेड को ना हम खींचेंगे थोड़ा ताकि वो टाइट हो जाए, ऐसे ढीला ढाला ना रहे। एंड पीछे से इसको थोड़ा फोल्ड कर देंगे। और यहाँ पे ये देखो मैं ना एक पेपर को कुछ इस तरीके से इस डिज़ाइन में कट कर दी हूँ और इसके ऊपर कुछ इस तरीके से मैं इसे लगा दूँगी और देन स्टेपलर लेके इसके ऊपर पिन मार दूँगी क्या, और ये हो जाएगा पैक। तो इसी तरीके से मैं इसके दूसरे साइड भी कर दे रही हूँ। उठाएंगे स्टेपलर और टिचक, अरे हाँ टिचक, और हमारा डोरेमोन पैक हो गया। तो अब इसी तरीके से मैं पिकाचू को भी कर ली और ये दोनों काफ़ी क्यूट दिख रहे थे, है ना। तो आप जल्दी से कमेंट में ये बता दो कि आपको कौन ज़्यादा अच्छा लगा, डोरेमोन या पिकाचू। जो भी अच्छा लगा हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। Bye bye.